हर वक्त की मैं बात नहीं करता, मगर कभी अचानक से तो कोई बात याद आती होगी, था एक सक्स नाम ना जाने क्या था उसका, ऐसा सोच कर बेचैनी तो छाजाती होगी, कभी कोई खयाल मेरी महब्बत का दम तो भरता होगा, जब हंसती होगी उसके साथ तुम, तो मन में इस बात का मलाल भी होगा कि वहाँ कोई बेमौत मरता होगा, फिर एक नाम याद करने पर जोर देती होगी, जिसे तुम नीन में भी अक्सर गुन गुनाया करती थी, उसमें तुमारी रूह बसती है, तुम उसके बिना एक पल भी जी ना पाओगी, ऐसी कहानियां जिसे सुनाया करती थी, याद आता होगा कि कैसे तुम अपने माबाबा के आगे मजबूर हो गई थी, वो हाँ छोड़ने को तैयार ना था, मगर तुम अपनों की खुसी के लिए उससे दूर हो गई थी, याद होगा उसने कहा था कि वो तुमहरे बिना जी ना पाएगा, ये जुदाई का जखमितना गहरा है उसके लिए, जिसे वो वक्त की सुई से भी सी ना पाएगा, उसने कहा था कि उसके अपनों की उम्मीदे उसकी समज़धारी उसे खुल कर रोने ना देगी, तुमसे बिछड कर बेसक अंदर से मर जाएगा वो मगर उसके अपनों की जिम्मेदारियां उसके जिस्म से उसकी रूह को खोने ना देंगी उसने कहा था कि तुम्हारे बाद वो भी अपनी ही मौत पर खुल कर रो भी ना पाएगा वो 28 साल का बड़ा सा लड़का है सादी की उमर है जिसकी किसी को कैसे समझाएगा कि वो अब तुम्हारे बिना किसी और का हो नहीं पाएगा कभी तो खुद को कोशती होगी जो किया वो गलत था कभी तो इतना सोशती होगी हमेशा ना सही कभी कभी तो उसे चुपके से देखने का दिल तो करता होगा उसे कुछ हो ना गया हो ये सोच कर दिल डरता होगा गर फिक्ड हो तो सुनो वो मरेगा नहीं अपनों की खातिर वो जीता रहेगा भर जाएंगे जेकम तो फिर से कुरे देगा उन्हें और जब बहेगा खून तो उन्हें सीता रहेगा